वर्तमान में एक चर्चा लोग सभाचुनाव के प्रणाम को लेकर बहुत जोर सोचे है मानने नरेंदर दामोदरदास मोदी जी बहुमत का जो आगड़ा था संख्या थी 272 उससे दूर है ऐसा अपवाद फैलाने वाले लोगों को बताना चाहता हूँ कि जिस दिन प्रणामंत्री नर के पर पर मानने नरेंदर दामोदरदास मोदी जी सबत लेंगे उस दिन उनके समर्थन में 245 के साथ साथ आमे सांसद होंगे जो मिला कर 300 का आकड़ा पार कर लेंगे और आगामी एक वर्ष के भीतर प्रणामंत्री के कारिकाल से प्रभावित होकर इंडी गटबंधर के तमाम छोटे मोटे गटगदल बिना कहे प्रणामंत्री के साथ में होंगे और यह संच्छा 400 से पार होगी प्रणामंत्री के पांच एतिहासिक प्रणे देश की राजनीत के साथ साथ आर्थिक मोर्चे पर भी बहुत बड़ी हलचर पजा करेंगे और 2027 में भारत दुनिया का आर्थिक दिश्टिकोंट से तीसरा सबसे महत्पूर देश होगा पांच एतिहासि प्रणों से भारत की आर्थिक बिवस्था तो सुझण होगी उसके साथ भावी पीड़ी के सौने भविश्ट का जो प्रयास है वो भी सुरचित और ससक्त होगा पुरी दुनिया आगा में इन पांच सार के फैसलों में मोजी जी की जजेकार करेगी और तेस्वासिस का भरपूर लाग पाएंगे जैसे राम